हेलो एवरीवन, आज मैं बना रही हूँ ragda. आप लोग जब बनाएंगे तो ख़ुद ही कहेंगे ये रगड़े की सबसे बेस्ट रेसिपी है। चलिए स्टार्ट करते हैं। ये सफ़ेद वटाने मैंने इसे रात भर भिगा लिया था। अब हम इसे अच्छे से धो लेंगे और इसे उबाल लेना है। तो ये मैंने कुकर लिया है, वटानों को इसमें ऐड करेंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे पानी। पानी को ना ही ज़्यादा करना है ना कम, वरना या तो वो गल जाएंगे या सूखे रह जाएंगे। तो हमें बस इसे अच्छे से गला लेना है। तो वटाने जितने हैं उसके थोड़े ऊपर तक हमें पानी डालना है। अब हम इसमें ऐड करेंगे हल्दी। एक छोटे चम्मच हल्दी ऐड की, अपने टेस्ट के हिसाब से नमक ऐड करेंगे और इसे उबालने के लिए रख देंगे। पाँच मिनट तक आपको हाई फ्लेम पर रखना है। उसके बाद फ्लेम को लो कर लीजिए तो धीरे धीरे पककर अच्छे से गल जाएंगे वटाने। ये मैंने इमली ले ली है, इसमें हम ऐड करेंगे शक्कर। तो ये तीन छोटे चम्मच भर के मैंने शक्कर ली है। शक्कर डालने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे पानी और इसे भिगा कर रख देंगे जब तक मसाले रेडी कर लेते हैं। तो ये मैंने लिया है ज़ीरा, सौंफ, अक्खी धनिया, कलौंजी, मेथी और ये सात आठ सूखी लाल मिर्च है। इसे हमें भून लेना है। कढ़ाई को हमने गरम कर लिया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे सारे मसाले। मसालों को हमें हल्का भूनना है, ज़्यादा नहीं भूनना है वरना वो जल जाएंगे। मसालों को हम कर लेंगे ठंडा और उसके बाद हम इसे पीसेंगे। तो आप मसालों को पहले से रेडी करके स्टोर करके रख सकते हैं ताकि जब आप ragda बनाएंगे तो हर बार आपको मसाले बनाने की ज़रूरत ना पड़े। चलिए इसे पीस लेते हैं। देखिए हमारा मसाला रेडी है, यहाँ हमारे वटाने रेडी है। देखिए इस तरीके से कंसिस्टेंसी होनी चाहिए, ना ज़्यादा सूखा रहना चाहिए। देखिए ऐसा रहना चाहिए। अब हम स्टार्ट करते हैं बनाना। कढ़ाई को गर्म कर लिया, इसमें हम डालेंगे तेल। इसमें डालेंगे एक मीडियम साइज़ की ये रफली चॉप कट की हुई प्याज है, इसको ऐड करेंगे हम इसमें। प्याज को थोड़ा भून लेंगे, इसे लाइट ब्राउन करना है हमें। जब प्याज हो जाएगी लाइट ब्राउन तो अब हम इसमें डालेंगे तीन हरी मिर्च है ये, इसे मैंने बारीक कट किया है। हरी मिर्चों को थोड़ा भून लेंगे।
अब हम इसमें ऐड करेंगे टमाटर। तो क्योंकि इमली हमने ऑलरेडी भिगाई हुई है तो खट्टापन आ जाएगा तो टमाटर हम एक बहुत छोटा साइज़ का टमाटर लेंगे। इसमें ऐड करेंगे नमक, अपने टेस्ट के हिसाब से नमक ऐड करेंगे। और नमक आपको कम ही ऐड करना है क्योंकि इस रगड़े के रेसिपी में बहुत ही कम नमक लगता है। चलिए हम टमाटर को गला लेते हैं। तो यहाँ हमारे टमाटर गल चुके हैं। अब हम इसमें ऐड करेंगे जो वटाने हमने उबाल के रखे थे तो इसमें हम ऐड करेंगे। इन वटानों को ऐड कर लिया हमने। अब हम इन सभी को अच्छे से मिक्स करेंगे। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करने के बाद जो इमली और शक्कर हमने भिगा के रखी थी, इसे मिक्स कर लेंगे और इसके बीज और रेशों को निकाल लेंगे। ये जो इमली और शक्कर का पानी है, हम इसमें ऐड करेंगे। ये इमली और शक्कर की वजह से खट्टा मीठा रगड़े में टेस्ट आ जाता है और जो मसाला हमने बनाया है, उससे तीखापन आ जाएगा। मिर्ची भी हमने ऐड की है तो सारे इसमें आपको टेस्ट मिलेंगे, सारे फ्लेवर्स ऐड है इसमें। अब हम जो मसाला हमने पीस के रखा था, एक बड़े चम्मच हम मसाला डालेंगे और मसाले को मिक्स करने के बाद अब हम फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे, हमें नहीं पकाना है ज़्यादा। ragda हमारा रेडी हो चुका है। आप लोग ट्राई करना और मुझे कमेंट में बताना कि आप लोग को ये रेसिपी कैसी लगी।